हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज हम एक माता रानी की प्यारी सी ड्रेस बनाकर लेकर आए हैं। लुक देख लीजिए कितना प्यारा बना है। और ये हमारी माता रानी की चोली और ये हमारी माता रानी का दुपट्टा और ये हमारे घेरा। देखिए कितना प्यारा बना है। ये मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बनाना सिखाऊँगी कि किस तरह से हमने बनाया है। दो पार्ट में हम इसे बनाएँगे। पहले में हम ये लहंगा बनाएँगे, फिर दूसरे में हम माता रानी की चोली और ये दुपट्टा बनाएँगे। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको पसंद आएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ तक तो मैंने आपको बनाना बताया है पहले भी, अगर आपने नहीं देखा है वो वीडियो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से देखकर आप ये वाला घेरा हम किस तरह से बनाएँगे वो आप वहाँ से देखकर सीख सकते हैं। तो चलिए आगे बनाते हैं। यहाँ पर देखिए ये हमारा उल्टा साइड से हम इसे स्टार्ट करेंगे। देखिए ये हमारी उल्टी साइड है, उल्टी साइड से हम इसमें धागा ज्वाइंट करेंगे। देखिए उल्टा और सीधा हमारा इस तरह से पता चलेगा। हम ये देखेंगे डबल क्रोशिया, तो यहाँ पर ये देखिए उल्टा है और इस साइड से देखिए आप बना देखेंगे तो ये हमारा सीधा आएगा। तो यहाँ से और यहाँ से हमारा पता लगेगा कि ये कैसा बन, उल्टा और सीधे का। अब हम इसमें उल्टे साइड धागा ज्वाइंट करेंगे। जो ये हमारी तीन की चेन है यहाँ पर हम धागा ज्वाइंट करेंगे और इसके लिए देखिए हमने नाइन नंबर का क्रोशिया हुक लिया है। अब यहाँ पे धागा, ग्रीन धागा हम यहाँ पर ज्वाइंट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हम ग्रीन से बनाएँगे तो इस तरह से चेन बनाएँगे। एक, दो, तीन। तीन चेन ली है हमने डबल क्रोशिया की हाइट के लिए और तीन चेन हम लेंगे गैपिंग के लिए। तो टोटल हमारे पास ये पाँच चेन, सॉरी छः चेन बन गई है। धागा लेंगे और जहाँ पर हमने धागा ज्वाइंट किया था सेम प्लेस पर ही हम इसे यहाँ पर एक डबल क्रोशिया और बना देंगे। तो ये देखिए कुछ इस तरह से हमारी वी बनेगी। धागा लेंगे, एक दो चेन स्किप करेंगे और थर्ड चेन के अंदर हम फिर से डबल क्रोशिया बनाएँगे। थर्ड चेन पर बनाना है, एक दो, दो चेन स्किप करेंगे और तीसरी में हमने डबल क्रोशिया बनाया। एक दो तीन चेन ली है और यहीं पर हम फिर से डबल क्रोशिया बनाएँगे। बीच में हमें कोई भी चेन नहीं लेनी है। एक दो और तीसरी चेन के अंदर हम फिर से डबल क्रोशिया, एक दो तीन और यहाँ पर हम डबल क्रोशिया बनाएँगे।
फिर से धागा लेंगे, एक दो चेन छोड़ेंगे और तीसरा हमारा ये जो हम एक चेन की गैपिंग लेते हैं यहाँ पर आया है तो यहाँ पर भी हम एक डबल क्रोशिया, दो तीन चेन और एक डबल क्रोशिया। सेम ऐसे ही बनाते हुए हम ये पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे, जिसमें हम देखिए तीन डब एक यहाँ पर हमने पाँच छः चेन ली है, फिर यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाया है, दो चेन स्किप की है, फिर से हमने वी बनाई है, जिसमें हमने यहाँ पर तीन चेन की गैपिंग ली है और नीचे हमें दो चेन स्किप करनी है। ऐसे बनाते हुए हम ये पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए यहाँ पर राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हुआ और अब हम आगे बनाएँगे। यहाँ पर हम इसके सीधी साइड में आएँगे और पहले हम इसमें एक चेन बनाएँगे। देखिए इस तरह से दो दो चेन बनाई है। अब हम धागा लेंगे। दो चेन बनाने के बाद इस जो हमारी ये पहली वी है इसे हम स्किप करेंगे और जो हमारी सेकंड वी है और इसका जो डबल क्रोशिया है इसके अंदर हम छह बार डबल क्रोशिया बनाएँगे। डबल क्रोशिया के अंदर देखिए वी का, ये सेकंड वी का जो पहला डबल क्रोशिया है ये वाला, इसके अंदर हम छह बार डबल क्रोशिया बनाएँगे। इस तरह से पकड़ेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। देखिए छह बार हमने बना लिया डबल क्रोशिया के अंदर। अब हम यहाँ पे धागा लेंगे और जो ये जहाँ पर हमने वी बनाई है, देखिए ये वाली जो हमने ये वी बनाई है, इसके अंदर हम डबल क्रोशिया, ये देखिए यहाँ पर, यहाँ पर इसके अंदर हम बनाएँगे दो। देखिए एक बन गया है, फिर से बनाएँगे दो, फिर से बनाएँगे तीन। यहाँ पर हमने तीन बनाए, धागा लेंगे और छः डबल क्रोशिया हम यहाँ पर नेक्स्ट ये देखिए जो हमारा डबल क्रोशिया है इसके अंदर हम छः बार और बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ। छः बना लिया। यहाँ पर देखिए इस तरह से ये हमारा पैटर्न बना है। देखिए इस तरह से। अब हम यहाँ पर ये जो हमारी तीसरी चेन है वी है, इसके डबल को ये जो हमने तीन चेन ली थी यहाँ पर बीच में सिंगल क्रोशिया करेंगे। तो ये एक पैटर्न हमारा तीन वी पे बना है। देखिए पहली वी हमने स्किप किया, दूसरी वी के अंदर हमने पैटर्न बनाया और तीसरी वी के अंदर हमने इसे ज्वाइंट किया। तो ये तीन वी के अंदर हमारा एक पैटर्न बनेगा। अब दोबारा से बनाएँगे।
धागा लेंगे और ये जो नेक्स्ट we है, इसके डबल क्रोशिया के अंदर हम यहाँ पर छः बार डबल क्रोशिया बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः बार बनाया, धागा लेंगे और ये जो चेन है, चेन के अंदर हम तीन बार डबल क्रोशिया बनाएँगे। एक, दो, तीन। तीन बार बनाया। अब फिर ये जो दूसरी साइड का डबल क्रोशिया है, इसके अंदर हम छह बार डबल क्रोशिया बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ। अब नेक्स्ट we के अंदर हम यहाँ पर सिंगल क्रोशिया करेंगे। तो इस तरह से देखिए बनाते हुए, ये देखिए, इस तरह से हम ये पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे, बनाकर राउंड कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पर हमारे पास टोटल बारह लीव्स बनकर आई हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, इस तरह से बारह बनी है। एक हमारी यहाँ पर वी कम है जिसमें हमारा ये देखिए पैटर्न इस तरह से बना है। एक वी बची थी, जैसे हमने स्टार्टिंग में एक चेन स्किप की थी और फिर हमने उसी से स्टार्ट किया था, तो ये देखिए पैटर्न के इसके अंदर आ गई है। अगर हम यहाँ पर ऐसे नहीं बनाते तो ये दो वी हमारी स्किप होती, तो हमने इसमें सेम बना दिया है। अब हम आगे इसमें देखिए क्या करेंगे, ये हमारी रॉन्ग साइड है और रॉन्ग साइड में अब हम इसमें थर्ड धागा ज्वाइंट करेंगे जो हमारा ऑरेंज कलर होगा। ये देखिए अब यहाँ पर हम धागा ज्वाइंट करेंगे इस तरह से, फिर एक चेन लेंगे और यहाँ पर हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। अब हम एक, दो, तीन चेन ली है और तीन चेन लेने के बाद यहाँ पर जो हमारी ये तीन की चेन है इसके अंदर हम सिंगल क्रोशिया बना देंगे। फिर एक, दो, तीन, तीन चेन ली है हम यहाँ पर ये जो नेक्स्ट we है, नेक्स्ट we के बीच में हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, तीन चेन बनाई है, फिर हम इस वी के अंदर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, तीन चेन लेंगे। फिर नेक्स्ट ये जितने भी हमने वी बनाई है सभी वी के अंदर हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। जब हम बनाएंगे ना, तब जब आप बनाएंगे तो ये बहुत ही आसान है बनाना। तो हर वी के अंदर हम तीन तीन चेन बनाकर और नेक्स्ट चेन के अंदर हम इसमें सिंगल क्रोशिया करेंगे। तो बनाकर हम ये राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए इस तरह से तो बना लेते हैं। देखिए तो यहाँ पर देखिए हमारा राउंड कंप्लीट हो चुका है और इसके बाद देखिए यहाँ पर हमारे पास जो हम ये लूप है, ये लूप हमारे पास 24 बनकर आए हैं। एक बार काउंट कर लेते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस। देखिए चौबीस हमारे पास बने हैं क्योंकि चौबीस ही हमारे पास ये नीचे वी बनी हुई थी, तो इनके ऊपर हमारा चौबीस ही ये लूप बनकर आए हैं। अब हम इसकी स्टार्टिंग करेंगे तो पहले हम इसमें तीन चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन। तीन चेन ली है, टर्न करेंगे और अब हम धागा लेंगे। यहाँ पर हम चार डबल क्रोशिया की कली बनाएंगे। एक डबल क्रोशिया, सॉरी दो डबल क्रोशिया, दो चेन और दो डबल क्रोशिया, एक, दो। फिर से यहाँ पर नेक्स्ट लूप है, नेक्स्ट लूप में हम सिंपल डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर धागा लेंगे, नेक्स्ट लूप में जाएंगे तो हम यहाँ पर कली बनाएंगे, एक, दो, दो चेन लेंगे और फिर से हम यहाँ पर कली बनाएंगे, फिर एक डबल क्रोशिया, फिर से नेक्स्ट में जाएंगे चार डबल क्रोशिया की कली। ये पूरा राउंड हम इसी तरह से बनाकर कंप्लीट करेंगे, जिसमें हम दो डबल क्रोशिया की कली, सॉरी चार डबल क्रोशिया की कली बनाएंगे और एक डबल क्रोशिया हम सिंपल बनाएंगे। ये चार डबल क्रोशिया की कली बनाई, नेक्स्ट में हम सिंपल डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से नेक्स्ट में हम चार डबल क्रोशिया की कली बनाएंगे, दो चेन लेंगे और दो डबल क्रोशिया, फिर हम सिंपल डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरह से यहाँ पे चार डबल क्रोशिया, फिर सिंपल डबल क्रोशिया, फिर चार डबल क्रोशिया, फिर हमारा ये सिंपल डबल क्रोशिया, फिर चार double crochet, simple double crochet, चार डबल क्रोशिया और ये सिंपल डबल क्रोशिया। इसी तरह से बनाते हुए हम ये पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए यहाँ पे राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो चुका है और एंड में हम आ गए हैं। एंड में हमारे पास ये दो लूप बचे हैं। देखिए एक हमने सिंपल बना लिया है, अब नेक्स्ट में हम चार डबल क्रोशिया की कली बनाएंगे। तो यहाँ पर हम चार डबल क्रोशिया की कली बनाएंगे, एक, दो, दो चेन लेंगे और एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो, ये बन गया। अब नेक्स्ट लूप में हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक डबल क्रोशिया बनाया और अब हमने जहाँ से धागा ज्वाइंट किया था हम वहाँ पर भी एक सिंपल डबल क्रोशिया बना लेंगे।
इस तरह से। अब देखिए, इस तरह से बना है। अब दो चेन, तीन चेन बनाएँगे और टर्न करेंगे। उल्टी साइड में हम आ गए हैं। ये हमारी रॉन्ग साइड है। अब जो हमने सिंपल डबल क्रोशिया बनाया है, वो हमारा फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनेगा। और रॉन्ग साइड से, उल्टी साइड से हम उसे बैक पोस्ट बनाएँगे। तो तीन चेन बनाई है। फिर हम ये जो डबल क्रोशिया है, इसे हम देखिए बैक पोस्ट बनाने के लिए इस तरह से पीछे से डबल क्रोशिया बनाएँगे। ये बन गया। फिर धागा लेंगे और हम इस कली के अंदर आएँगे। तो कली के अंदर हम सिंपल डबल क्रोशिया बनाएँगे। एक, यही दो डबल क्रोशिया, दो चेन और दो डबल क्रोशिया, एक, दो। फिर धागा लिया और यहाँ पर जो ये हमारा डबल क्रोशिया दिखाई दे रहा है, इसे हम बैक पोस्ट बनाएँगे। रॉन्ग साइड से हमारा ये बैक पोस्ट बनेगा और सीधी साइड से हमारा ये फ्रंट पोस्ट बनेगा। फिर ये चार डबल क्रोशिया की कली, कलियों में हमें कोई भी चेंज नहीं करना है। चार डबल क्रोशिया की कली बनानी है, जिसमें हम दो डबल क्रोशिया, दो चेन और दो डबल क्रोशिया बनाएँगे और जो सिंपल डबल क्रोशिया है इसे हम बैक पोस्ट बनाएँगे। देखिए इस तरह से, ये देखिए यहाँ से तो हमारा बैक पोस्ट बना है। अगर हम सीधी साइड से देखेंगे तो हमारा ये फ्रंट पोस्ट बना है। तो हम बनाकर कंप्लीट करेंगे। कली के ऊपर कली बनाएँगे और सिंपल डबल क्रोशिया को हम फ्रंट से रॉन्ग साइड से बना रहे हैं तो बैक पोस्ट बनाकर कंप्लीट करेंगे। देखिए यहाँ पे हमारा राउंड कंप्लीट हो चुका है। अब हम देखिए एंड में आ गए हैं राउंड के। यहाँ पर मैंने ये बैक पोस्ट बनाया है। अब हम यहाँ पर कली बनाएँगे। एक, ये दो डबल क्रोशिया, दो चेन और दो डबल क्रोशिया। ये जो हमने तीन चेन बनाई थी, इस तीन चेन के अंदर हम एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए इस तरह से एक, दो, तीन, तीन चेन लेंगे। अब हम देखिए इसमें यहाँ पर देखिए आप इस तरह से देखेंगे तो यहाँ पर ये हमारा इस तरह से मुड़ रहा है। तो इस झोल को कम करने के लिए हम इसमें डबल क्रोशिया के बढ़ाएँगे, जिसके लिए हम धागा लेंगे और यहाँ पर हम पहले एक दो बनाते थे, इस बार हम तीन डबल क्रोशिया बनाएँगे। दो बन गए हैं, एक बार और बनाएँगे। तीन, तीन बनाने के बाद दो चेन बनाई है और फिर से हम यहीं पर तीन डबल क्रोशिया बनाएँगे।
फिर धागा लेंगे। ये जो हमने बैक पोस्ट बनाया था, यहाँ से हम इसे फ्रंट पोस्ट बनाएँगे। देखिए इस तरह से फ्रंट पोस्ट बनाया। फिर से हम यहाँ पर छः डबल क्रोशिया की कली बनाएँगे। एक, दो, तीन, दो चेन और हम तीन डबल क्रोशिया। इसी तरह से बनाते हुए हम ये पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। और देखिए इसमें हम ये तीन तीन सॉरी छः डबल क्रोशिया की जो हम कली बना रहे हैं, इसके हम तीन राउंड बनाएँगे। फ़र्स्ट राउंड पे हम हैं, अब सेकंड एक और बनाएँगे, फिर उसके बाद एक और बनाएँगे। तो ये टोटल हमारे पास पाँच राउंड हो जाएँगे। एक, दो, तीन, तीसरे राउंड पे हैं और जो ये तीन डबल क्रोशिया है, इसकी हमारी पहली रो है। तो ये जो हम छः डबल क्रोशिया की कली बना रहे हैं, ये हमारे पास तीन राउंड होने चाहिए, उतना हम बनाएँगे। तीन राउंड तक सेम पैटर्न रिपीट करेंगे, जिसमें हम ये छः डबल क्रोशिया की कली बनाएँगे और ये सिंपल एक डबल क्रोशिया है, जिससे हम रॉन्ग साइड से बैक पोस्ट बनाएँगे और सीधी साइड से हम फ्रंट पोस्ट बनाएँगे। तो टोटल हम ये पाँच बनाएँगे। दो राउंड में हमने चार डबल क्रोशिया की कली बनाई है, अगले तीन राउंड में एक राउंड ये, दो राउंड और, उनमें हम छः डबल क्रोशिया की कली बनाएँगे। यहाँ पर देखिए हमारे टोटल पाँच राउंड बनकर कंप्लीट हो चुके हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच राउंड बन गए हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा चेंज करेंगे। उसके लिए देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर मैंने तीन चेन पहले ही बनाई हुई है। अब हम इस पर धागा लेंगे और यहाँ पर हम तीन डबल क्रोशिया बनाएँगे। जैसे पहले बनाते थे सेम वैसे ही तीन डबल क्रोशिया बनाएँगे। फिर हम यहाँ पर दो चेन लेंगे और फिर से तीन डबल क्रोशिया बनाएँगे। एक, दो, तीन, तीन बन गया। अब देखिए अब तक हमें कोई भी चेन नहीं ली थी, गैपिंग के लिए कोई चेन नहीं ली थी। अब हम एक चेन गैपिंग के लिए लेंगे। एक चेन ली है और अब देखिए यहाँ पर हमारा कितना गैप आ गया है, उसके कम करने के लिए हम यहाँ पर डबल क्रोशिया की हाइट बढ़ाएँगे। देखिए धागा हमारा दो रहेंगे, एक ही लूप रहेगा, देखिए इस तरह से, और हम इसे तीन बार बनाएँगे। देखिए एक बार लिया और थोड़ा सा लंबा किया, फिर हम पहले एक बार एक पहले लूप में से निकालेंगे, फिर दूसरे में से निकालेंगे और तीसरे में से निकालेंगे। तो अब ये देखिए इस डबल क्रोशिया के बराबर हो गया। बनाना हमें डबल क्रोशिया है, तरीका थोड़ा चेंज होगा। अब यहाँ पर फिर से हम एक चेन लेंगे, धागा लेंगे और हम यहाँ पर छः डबल क्रोशिया बना लेंगे। तीन डबल क्रोशिया, दो चेन और तीन डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन। अब एक चेन लेंगे, धागा लेंगे और हम यहाँ पर इस तरह से थोड़ा सा लूज बनाकर पहले हम इस लूप में से निकालेंगे, फिर दो में से निकालेंगे और फिर दो में से निकालेंगे। इस तरह से बनाएँगे। सिर्फ हमें यहाँ पर बीच में एक एक चेन की गैपिंग लेनी है और इस तरह से बनाते हुए दो राउंड हम येलो के बनाएँगे। तो टोटल कितने होंगे? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात। सात राउंड हमारे टोटल येलो के हो जाएँगे। उसके बाद हम इसमें एक राउंड वाइट कलर से बनाएँगे और उसके बाद फिर एक कलर हम, एक राउंड हम इसका वाइट येलो कलर से बनाएँगे। तो यहाँ पर हमारे पास ये टोटल नौ राउंड हमारे बन जाएँगे और नौ राउंड हम बनाकर ये कंप्लीट करेंगे। जैसे ये वाला राउंड बनाया है सेम वैसे ही बनाएँगे। एक राउंड ये, इसके बाद एक राउंड और बनाएँगे येलो का, उसके बाद हम एक वाइट का बनाएँगे, फिर एक येलो का बनाएँगे। तो बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर हमारा ये माता रानी का लहंगा बनकर कंप्लीट हो चुका है। एक लास्ट राउंड बनाना बाकी है। तो यहाँ पर देखिए हमने इसमें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, मैंने आपको सात राउंड बताए थे, लेकिन मैं थोड़ी सी लंबाई छोटी रह गई थी, तो यहाँ पर मैंने लंबाई को बढ़ाया है। आप भी अपनी लेंथ के अकॉर्डिंग जितना भी आपको माता रानी का लंबा लहंगा बनाना है उसमें कम या ज़्यादा रो कर सकते हैं। तो मैंने एक राउंड और बनाने के बाद फिर मैंने वाइट बनाया, फिर उसके बाद मैंने ये येलो कलर बनाकर कंप्लीट किया है। अब हम इसके ऊपर लास्ट राउंड बनाएंगे, वो हम ग्रीन कलर से बनाएंगे। तो चलिए बनाते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम धागा ज्वाइंट करेंगे। यहाँ पे हमारा कट हुआ था धागा, तो हम यहाँ पर ज्वाइंट करेंगे। चेन बनाएंगे तीन, एक, दो, तीन, तीन चेन बनाई है। धागा लेंगे और यहाँ पर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, एक डबल क्रोशिया बनाया, एक, दो, तीन चेन बनाई है। फिर यहाँ पर देखिए इस डबल क्रोशिया को हम इस तरह से करेंगे तो यहाँ पर आपको एक स्पेस दिखाई देगा। देखिए यहाँ पर इसके अंदर हम इस तरह से क्रोशिया हुक डालकर इसे सिंगल क्रोशिया के साथ इस तरह से ज्वाइन करेंगे। फिर धागा लेंगे, फिर से हम यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो, तीन चेन लेंगे और फिर से देखिए इस तरह से आपको होल दिखाई देगा। इस होल के अंदर हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से धागा लेंगे, एक, दो, तीन और यहाँ पर सिंगल क्रोशिया, फिर से एक, दो, तीन सिंगल क्रोशिया, एक, दो, तीन, चार हो गए, एक बार और बनाएँगे। एक, दो, तीन, पाँच पाँच बार बनाया है। देखिए यहाँ पर हम धागा लेंगे और फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया इस तरह से हाइट लंबी करते हुए बनाएँगे। देखिए इस तरह से एक बार और बना लेते हैं। धागा लेंगे और यहाँ पर हम डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन चेन लेंगे और हम यहाँ पर सिंगल क्रोशिया, एक, दो, तीन सिंगल क्रोशिया। तो मैं ये टोटल पाँच बना लेती हूँ। तो देखिए यहाँ पर हमने पाँच बना लिए हैं। फिर से हम बल लेंगे और हम यहाँ पर फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो देखिए इस तरह से बनाते हुए हम ये राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए लास्ट राउंड हमारा बन गया है और बनने के बाद इसका लुक कुछ इस तरह से बनकर आया है। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको चोली बनाना और दुपट्टा बनाना सिखाऊंगी माता रानी का, किस तरह से बनेगा। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको पसंद आया होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।